हाई फ्रेंड आयस टेक इनफो में आपका स्वागत है आज हम देखेंगे आशूस जेनफोन मैक्स को वोल्टी अपडेट मैनुवली कैसे करना है आशूस जेनफोन मैक्स को मैनुवली वोल्टी अपडेट करने के लिए आपको यूएजबी केबल और एक पीसी या लैपडेट की जुरूत पड़ेगी मॉबाइल को मैनुवली अपडेट करने के लिए सबसे पहले आपको ये चेक करना होगा कि आपका मॉबाइल कहां तक अपडेट है उसके लिए आपको mobile के setting में जाना होगा setting में जाने को बाद आपको about में जाना होगा उसके बाद software information में जाना है software information में आपको build number चेक करना है यहाँ पर आप देखेंगे build number मेरे phone में 13.8.26.50 थक हुआ है हमें इसके आगे इसे update करना होगा अपडेट करने से पहले हमें ये भी चेक करना होगा कि इस software के आगे कौन सा update file यूज़ करके इसे update करना है उसके लिए यहाँ पर मेरे पास आसूस सेंटर से आया हुआ mail है जिसमें step by step लिखा हुआ है कि किस software के बाद कौन सा software अपडेट करना है इस mail में उन्होंने हमें लिंक भी दिया हुआ है हमें ये software वर्जन कहां से डाउनलोड करना है ये लिंक मैंने description में दिया हुआ है जहां से आप ये वर्जन डाउनलोड कर सकते हैं हम इस पर क्लिक करेंगे आशूस के official website open हो गया ये देखिए जैनफोन मैक्स यहाँ पर आपको OS सेलेट करना है Android और यहाँ पर आपको firmware में जाना है आपको यहाँ पर देखेंगे आपका वर्जन दिये हुए है तो हमें ये चेक करना है अभी फिलाल मेरा मोबाइल इस वर्जन तक अप्रेड़ेट है तो हमें ये वाला डाउनलोड करना होगा इसके आगे 54 ये देखिए 13.18.26.54 हमें इसे डाउनलोड करना है इसे डाउनलोड करने के लिए यहाँ पर नीचे देखिए डाउनलोड फ्रॉम ग्लोबल लिखा हुआ है ये ग्लोबल पर आपको क्लिक करना है ग्लोबल पर क्लिक करने के लिए करते ही आपको यहाँ पर डाउनलोड के लिए पूछेगा ये देखिए यहाँ पर डाउनलोड स्टार्ट हो गया है ऐसे ही हमें एक एक करके सारे फाइल्स डाउनलोड करने होगे फाइल्स डाउनलोड होने के बाद आपको मुबाइल को य मुबाइल को कंप्यूटर से कनेट करने के बाद आपको माय कंप्यूटर में जाना है माय कंप्यूटर में आपको मुबाइल का फोल्डर ओपन करना होगा मुबाइल का फोल्डर ओपन करने के बाद आपको इंटरने स्टोरेज में जाना है मुबाइल के मुबाइल के टेनले स्टोरेज ओपन करने के बाद आपको जो अपडेटिट फाइल है उन्हें आपको यहीं पे कॉपी करना होगा तो हम डाउनलोड फाइल में जाएंगे डाउनलोड फाइल में जाने के बाद आपको आपका अब जो फाइल से अपगरेट करना है उस फाइल को आपको सेलेट करना है सेलेक्ट करने बाद उसे कॉपी करना है यहां से कॉपी करने के बाद आपको मोबाइल के इंटरने स्टोरिज में जाकर उसे पेस्ट करना है ईंट्रो स्टोर में अपन किया हमने तो अब यहाँ पर उसे पेस्ट कर देंगे अब यहाँ पर आपका अपर फाइल पेस्ट हो रहा है आपका फाइल यहां पर पेस्ट हो रहा है पेस्ट होने के बाद आपको मोबाइल से आपका SIM card और HD card यानि memory card आपको निकालना होगा और आपका phone का backup भी लेना होगा क्योंकि इसमें कभी-कभी आपका phone reset भी हो जाता है तो हम इसे copy होने देंगे आपका कॉपी होने के बाद आपको आपके phone पे एक बड़ चेक करना होगा internet storage में कि file copy हुआ है और नहीं टिक करने के बाद आपको phone को restart करना है हम phone को restart करेंगे restart होने के बाद आप देखेंगे आपको एक notification आएगा system update file detected उसे आपको select करना है आपको वर्जन बताएगा आप कौन सा वर्जन में update होगा आपके करना होगा उसको आपको आपको उसे कुछ नहीं करना है आपको अपडेटेड फाइल सिस्टम में इंस्टाल हो रहा है यह देखें इंस्टाल होने कबाद फिर से mobile restart हो गया restart होने कबाद यह देखें android upgrade हो रहा है यह देखें यहाँ पर चेंज हो गया यह 54 से हो गया चेंज यहाँ तक होने के बाद इसके आगे हमें यह 60 वाला अपडेट करना है उसके बाद यह 76 वाला करना है तो हमेंने यह 54 वाला जैसे किया उसी procedure में हमें आगे कभी यह लिंक पर जाके यह फायल डाऑनलोट करना है यह देखे मैंने इसाय नाट यह तो आप वैसे करेंगे यहाँ पर मैंने बाखी के भी एक कर लिए 60 वाला यह पर मैं देखें यहाँ पर मेरा 60 वाला हो गया 76 वाला वर्जन इसमें कॉपी कर रहाँ यह कॉपी होने के बाद 60 वाला निकाल देंगे नहीं तो वो उसमें से भी बूत कर सकता है किसमें से करेंगा हो वो रेंड डिट कर देंगे दिए दिलीट ओने के बाद से end procedure वह हे आपको फोन को रिश्टाट करना है रिश्टाट होने के बाद आपका update file detect करेगा उसको select करके आपको restart करना है रिश्टाट होने आप डूधेट हो जाएगा आपको वेट करना है 20 मिनिट ऊण इतुत 30 हम यहां पर चेक करेंगे सिस्टम इन्फोर्मेशन में जाके कुन सा फाइल अप्ग्रेड हुआ है सेटिंग में जाएंगे सेटिंग में जाने का फिर से अबाउट उसके बाद सॉफ्ट्वर इन्फोर्मेशन यहां पर देखिए 13.8.26.76 पर अप्ग्रेड हो गए हम अपना जियो सिम मारे मोबाइल में इंसर्ट करेंगे इंसर्ट होने के वाद हम नेट्वक का वेट करेंगे देखिए यहां पर नेट्वक आ गया है आपके वीडियो पसंद आया होगा इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें कमेंट करना ना भूले और इस चैनल को सब्सक्राइब करना भी न भूले क्योंकि मैं ऐसे वीडियो आपके लिए लाता रहोगा दन्यवाद आपके लाता है